अल्फा वाला नाम तेरा, अल्फा वाला नाम तेरा, कुन फयकून है काम तेरा, कुन फयकून है।
बहू, ओ बहू,
बोलिए क्या बात है?
एक कप चाय दो बेटी।
अभी लेकर आती हूँ, लीजिए। अच्छा कप फोड़ दिया, हाथ में दम नहीं है।
बेटी कमजोरी की वजह से कप छूट गया है।
जब हाथ में दम नहीं है तो चाय पीना छोड़ दीजिए। दिन रात बैठी रहती है। चलिए घर का काम कीजिए, झाड़ू पोछा लगाइए और बर्तन धोइए। आपकी औकात मुझसे देखी नहीं जाती।
अल्लाह मुझे जिंदा क्यों रखे है, मुझे अपने पास बुला लीजिए। ये कमजोरी और बहू का ताना मुझसे और सहा नहीं जाता। बेटी, बेटी, एक गिलास पानी देना।
सिर्फ पानी दूं या साथ में जहर मिला दूं ताकि हमारी तकलीफें कम हो जाए।
या अल्लाह मुझे ऐसी बहू से हिफाजत फरमा। बेटा हमाद, हमाद,
हाँ अम्मी।
बेटा रात में मुझे बहुत ठंड लगती है, मेरे लिए एक चादर खरीद लाओ।
अच्छा अम्मी, आज बाजार से आपके लिए इंशाअल्लाह नई चादर ला दूंगा।
जी इधर आइए।
क्या हुआ साइदा?
आपकी अम्मी आज रहेगी कल चली जाएगी। मैं नई दुल्हन हूँ, मुझे नई चादर ला के दो और जो पुरानी चादर पड़ी है मैं अम्मी को ला कर देती हूँ।
अरे साइदा, अम्मी एक चादर ही तो मांगी है।
आज चादर मांगी है, कल कुछ और मांगेगी। एक तो बुढ़िया हो गई है, इसमें भी आजकल के मेहमान हैं और उसे नई चादर चाहिए। अपने बच्चों के लिए कुछ जमा करने का इरादा नहीं है क्या? अगर लुटाना ही है तो मुझे अपने घर छोड़ दो।
अच्छी परेशानी है मेरे लिए, लाओ यही पुरानी चादर दे दो। लीजिए।
आप लोग किस बात के लिए झगड़ रहे हैं?
अरे बेटा क्या बताऊं, तुम्हारी दादी को रात में ठंड लगती है तो उन्होंने एक चादर मांगी है, तो तुम्हारी अम्मी कह रही है नई चादर नहीं पुरानी चादर दे दीजिए, नहीं तो मैं अपने घर चली जाऊंगी। इसीलिए तुम्हारी दादी को पुरानी चादर ही देनी पड़ी।
दादी, ये चादर मुझे दीजिए।
तो दो टुकड़ा करो बीचे से फाड़ना रे, कितना एक घंटा लगैले रे आ तोहर सही में तू हद कर देले।
अरे असजद, ये क्या कर रहा है? ये लड़का तो अपने बाप से भी आगे निकला। जब तेरा बाप छोटा था और उसे ठंड लगती थी तो मैं उसे सीने से लगा लेती थी और अपनी आंचल में छिपा लेती थी और रात भर उसके लिए जागती थी। आज वही बेटा अपनी बीवी से पूछकर चादर दे रहा है।
अरे असद, ये तू क्या कर रहा है? चादर अपनी दादी को दे दे।
अम्मी, मैं इसके दो टुकड़े कर रहा हूँ। एक टुकड़ा दादी को दे दूंगा, दूसरा अपने पास रखूंगा। कल आप भी बुरी हो जाओगी तो अगर मुझे पुरानी चादर नहीं मिली तो मैं यही चादर आपको दूंगा।
हाय अल्लाह, मेरा अमल मेरे बेटे पर कैसा असर कर रहा है। बेटा, क्या अपनी अम्मी को तू पुरानी चादर देगा?
हाँ अम्मी, अब्बू ने भी तो अपनी अम्मी को आपके कहने पर पुरानी चादर दी है। शायद मेरी बीवी मुझसे कहेगी तो मुझे भी आपको पुरानी चादर देनी पड़ेगी।
बेटी शाहिदा,
क्या हुआ अम्मी, क्यों रो रही हो और परेशान क्यों हो?
क्या बताऊं बेटी, तुम्हारी भाभी ने मुझे घर से निकाल दिया है।
भैया ने कुछ नहीं कहा?
नहीं बेटी, वह तो अपनी बीबी का पूरा गुलाम बन गया हुआ है। वह जैसी कहती है वैसा ही करता है। आजकल के ज़माने में माँ बाप की कदर कहाँ। आजकल की बहुएं भूल जाती हैं कि कल उनको भी सास बनना है।
बात क्या हुई अम्मी, भाभी ने आपको घर से क्यों निकाल दिया?
बात कुछ ज़्यादा नहीं है, ठंडी ज़्यादा पड़ रही है तो मैंने तुम्हारे भाई से कहा, बेटा एक चादर बाजार से लाकर मुझे दे दो। तो बहू कहने लगी कि हमारे पास भी बच्चे हैं और हम इसी तरह चादर में पैसे खर्च करते रहे तो हम अपने बच्चों के लिए क्या जमा करेंगे।
हर महीने हजारों रुपये इधर उधर खर्च करता है और अपनी उस माँ को दो तीन सौ का चादर लाकर नहीं दे सकता जिस माँ ने उसे पाल पोस कर बड़ा किया है।
अरे साइदा, ये तुम कह रही हो, अभी तो तुमने मेरी माँ के लिए भी यही कहा था। जब तुम्हारे भाई ने तुम्हारी माँ के साथ किया तो गलत, और जो तुम मुझे मेरी माँ की खिदमत करने से रोकती हो, उनके लिए कोई चीज़ लाऊं तो गुस्सा करती हो, बात बात पर घर जाने की धमकी देती हो, क्या ये सही है? अम्मी मुझे माफ़ कर दीजिए, इंशाअल्लाह आइंदा ऐसी गलती नहीं करूँगा।
ठीक है बेटा।
हाज़रीन गरामी, आज हम डिश रिचार्ज में 500 और मोबाइल रिचार्ज में 600 और बीवी के बनाव सिंगार में हज़ारों रुपये खर्च कर देते हैं, लेकिन जब माँ के लिए दवा लानी हो या चादर लानी हो या और कोई चीज़ लानी हो तो हमारे पास पैसे ही नहीं होते, और अगर पैसे भी होते हैं तो बीवी से इजाज़त लेनी पड़ती है। अफसोस का मकाम है।